Total number of offline applicant from exam centre F H J G, offline applicant एक बहुत अच्छी चीज़ है, आपने F और H अभी निकाला था, थोड़ा मेमोरी में चीज़ें रहनी चाहिए तो आराम से फ़ायदा होता है। अगर आप ध्यान करो तो इस कैलकुलेशन में मैंने ये वैल्यू निकाली थी। अब ध्यान, ध्यान से देखना, ये वाला F था, यहाँ 15% था और ऑफलाइन की बात थी तो ये वैल्यू निकल के आई थी 10.5%। और जब H की बात करूँगा तो ये 20% यहाँ पर था और 48 का 20% निकाला था मैंने 9.6%। ये दो वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हो। J और G की बात करें, ऑफलाइन निकालना है, देखो J में गए, ये वैल्यू 24% है और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका 54%। ध्यान से देखना, तो 24 और 54 का आपको कहीं ना कहीं प्रोडक्ट निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर जो भी तरीका लगाना है लगा लो। एक तरीका हो सकता है कि आप 55 माइनस एक कर लो, ठीक है, या तरीका आप डायरेक्ट प्रोडक्ट का भी ले सकते हो। देखो चौबीस पंचे एक सौ बीस होता है, यानी मैं 1200 लिख दूंगा एंड then 96 होगा, तो 1296 आया, यानी ये हो गया आपका 12.96 परसेंटेज। मैं G के पास आया तो G के पास अगर मैं आता हूँ यहाँ पर, तो G के करस्पॉन्डिंग वैल्यू दी हुई है 25%, ऑफलाइन निकालना है, ये 54 है, 44 है तो 56 बचेगा, तो 25 परसेंटेज ऑफ 56 आपको निकालना है, तो 1/4 ऑफ 56 कितना हो गया 14, यानी ये वैल्यू आपकी हो गई 14%। परसेंटेज के टर्म्स में सारी वैल्यूज आपके सामने लिखी हुई हैं, आपको क्या करना है, अब इनको ऐड करना है। तो ध्यान से देखना ज़रा, ये 14 है, ये 12 है, 26 हो गया, 26 और 9 आपका 35 हो गया और 10 ये आपका 45 हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, जब ये 45 आ गया तो आपको ये देखना है, ये 50, ये 60, 110 हो गया, प्लस 96 अगर आप इसमें जीरो जोड़ोगे तो आपको 206 मिल जाएगा। तो ये पर्टिकुलर वैल्यू जो फाइनली मुझे दिख रही है, जो हमने यहाँ पर निकाला 10 9 19 और 12 31 और 14 45, तो अल्टीमेटली 47.06 परसेंटेज हमारे, हमें इसकी टोटल वैल्यू मिल रही है, है ना। तो अब आपको ध्यान से देखना है कि इसमें क्या आपका आंसर करेक्ट हो सकता है। देखिए यहाँ पर जो वैल्यू दी है ये आपको दी है 1200,000, यानी अगर मैं 47.06% निकालने की कोशिश करता हूँ इस पर्टिकुलर नंबर की, जिसको मुझे 12,000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आपको पता है कि आपका क्या उत्तर होने वाला है, वो है थर्ड ऑप्शन। क्यों? क्योंकि अगर आपने 12 को 4 से मल्टीप्लाई किया केवल तो आपको 48,000 मिलेगा, और 12 को अगर आपने 5 से मल्टीप्लाई किया होता तो आपको 60,000 मिलता है। यानी आंसर जो है वो 40 और 60 के बीच में है और 60 के करीब होगा क्योंकि ये 7 है, 47.06 है। तो ये, ये, ये तीनों ऑप्शन नहीं हो सकते, थर्ड ऑप्शन नहीं हो सकता है। कोई भी एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं करना है, कोई मल्टीप्लिकेशन की जरूरत नहीं है, अप्रॉक्सीमेटली आप देख के अपने आंसर को आसानी से मार्क कर सकते हो, ठीक है।